Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके Manifestation Ke Raste Me ना ये तीन चीज़ें आपको चेक करने आती हैं। क्या आप जानना चाहते हो कि आपकी विश जिसे आप मैनिफेस्ट कर रहे हो वो आपको ऐसे ही क्यों बड़े आराम से नहीं मिल पाती है? आपकी लाइफ में इतने सारे चैलेंजेस क्यों आते हैं? आखिर क्यों हमें इतना ज़्यादा परेशान होना पड़ता है एक विश को मैनिफेस्ट करने में? ये सारी चीज़ें ना एक बहुत ही खूबसूरत प्रोसेस से जुड़ी। जब हम किसी विश को मैनिफेस्ट करते हैं ना तो हमें एक जर्नी से होकर गुजरना होता है और इस जर्नी में ना हमें चेक किया जाता है ये देखने के लिए कि हम कितने ज़्यादा शिद्दत से उन चीज़ों को मांगना चाहते हैं। और आज के इस वीडियो में ना मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ तीन रीज़न शेयर करूंगी जिसे हम समझ सकते हैं कि अभी हमें चेक किया जा रहा है। तो सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसे हमें चेक किया जाता है वो है नेगेटिव थॉट्स। जी हाँ, आप किसी भी विश को मैनिफेस्ट करिए, आप बिना नेगेटिव थॉट्स को पार करके उस विश को नहीं पा सकते। जो भी लोग किसी ना किसी विश को मैनिफेस्ट करें उनके मन के अंदर ना नेगेटिव थॉट्स आते ही हैं। वो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन और उनकी सिचुएशन के ऊपर कि उन्हें कितने ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं और वो किस तरह से उन थॉट्स के साथ डील कर रहे हैं। और ये भी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम उन नेगेटिव थॉट्स को अपने आप से कैसे दूर कर रहे हैं। हो सकता है कुछ लोग किसी काम में लग जाएं, हो सकता है कुछ लोग अपनी विश के बारे में सोचने लग जाएं, या ये भी हो सकता है कि कुछ लोग मेडिटेशन करने लग जाएं। सबका अपना एक यूनिक तरीका है, सबकी एक अपनी स्पेशल चीज़ है जिनसे वो इस नेगेटिविटी से डील कर पाते हैं। तभी हमारा पहला टेस्ट कंप्लीट हो जाता है हमारी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए। और दूसरा पॉइंट, नेगेटिव पीपल। जी हाँ, आप किसी भी विश को मैनिफेस्ट कर रहे हो तो आप पॉजिटिव चाहे कितने भी हो, पर आपके आसपास कोई ना कोई ऐसी सिचुएशन आ जाएगी, कोई ना कोई ऐसा इंसान आ जाएगा ना जो आपको नेगेटिव थॉट्स दे के चले जाएगा। आप नोटिस करना, आप कभी भी किसी भी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए किसी भी तरह के प्रोसेस में आगे बढ़ते हो ना, तब कुछ ना कुछ करके कैसी ना कैसे तरीके से कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे आप ना थोड़ी देर के लिए सही पर परेशान होने लग जाते हो। आपको इन सारी चीज़ों से घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये आपके प्रोसेस का एक पार्ट है। हमें बस अपने आप को रेडी करना है ताकि हम जल्दी से इन सारी चीज़ों से बाहर निकल जाएं। हम ज़्यादा देर तक ना इन सारी चीज़ों में फंसे ना रहें, क्योंकि जितनी ज़्यादा देर तक हम इन चीज़ों में फंसे रहेंगे ना उतनी ही ज़्यादा हम लेट करेंगे हमारी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए। और तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जिससे हमें चेक किया जाता है, अक्सर ये वाला पॉइंट ना बहुत लोगों के साथ होता है और ये फाइनल पॉइंट है लेट मैनिफेस्टेशन। आप नोटिस करना कि कभी-कभी बहुत जल्दी हमारी कोई कोई विश मैनिफेस्ट हो जाती है, पर किसी किसी विश को मैनिफेस्ट करने में लेट होती है और ये लेट बस इसीलिए होती है ना ताकि हमें पेशेंस सिखाया जाए। क्या हम हर समय 24 घंटे रेडी हैं अपनी विश को रिसीव करने के लिए? अपने आप को हम रिसीविंग मोड में ले आए हैं। हमें ये रिसीविंग मोड वाला पार्ट पढ़ाने के लिए ना हमारी विश हमारी लाइफ में लेट आती है। कई बार ना जब हमारी विश ना लेट से मैनिफेस्ट हो रही होती है तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। पर जब आप एक मिनट रुक के अपने खुद के भीतर झांक कर देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि आप कितने ज़्यादा बेचैन हो, आप कितने ज़्यादा परेशान हो। और ये परेशानी वाली फीलिंग जिस दिन आपके मन के अंदर से बदल कर सुकून वाली फीलिंग में बदल जाएगी ना, उसी दिन आपको आपकी विश आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होकर मिल जाएगी। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.